सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। सार्वभौमिक का मतलब सबसे पहले हम समझ लें और आगे बढ़ने से कि सार्वभौमिक मतलब यूनिवर्सल, सभी वयस्कों के लिए, सार्वभौमिक सभी वयस्कों के लिए जो लागू है ऐसा अधिकार। इसका दूसरा अंग्रेजी में अनुवाद होता है यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज, फ्रेंचाइजी के अलावा यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज। अब भारत में सार्वभौमिक अधिकार, मताधिकार का प्रावधान क्यों किया गया? हमारे संविधान निर्माताओं ने क्या सोचकर भारत की ऐसी विषम परिस्थितियों में, जिसका हम जिक्र बार-बार पूर्व में कर चुके हैं, उन्होंने वयस्क मताधिकार और वो भी सार्वजनिक सार्वभौमिक मताधिकार का प्रावधान करने का खतरा मोल लिया। यद्यपि ये बात तय है कि गत 70 वर्षों का अनुभव कहता है कि संविधान निर्माताओं के द्वारा जो विश्वास देश की जनता पर व्यक्त किया गया वह कहीं भी खतरे को नहीं दर्शाता और इसके लिए उनकी दूरदर्शिता को एक तरीके से सब लोगों को हम लोग नमन करते हैं। वयस्क या सार्वभौमिक मताधिकार के वे क्या गुण हैं जिसको लेकर भारत में इसे लागू किया गया? पहली बात, यह लोकतंत्र की आधारशिला है। अर्थात आधारशिला का अर्थ है जिसकी नींव पर लोकतंत्र खड़ा हो। लोकतंत्र जनता की संप्रभुता के आधार पर खड़ा है। लोकतंत्री शासन में जो पूरी सत्ता है, संप्रभुता है, जो राजनीतिक व्यवस्था है, वह जनता के, जनता में निहित होती है। शासन या विधानमंडलों के कार्यों का संबंध हर नागरिक से होता है। इसलिए प्रत्येक नागरिक को मतदान करने का, प्रत्येक नागरिक को शासन की नीतियों में अपनी, अपना मत देने का, अपना विचार देने का मतों के माध्यम से उसे अधिकार क्यों न हो? क्योंकि शासन का हर पहलू किसी न किसी रूप से देश के हर नागरिक को छूता है और छूना चाहिए, तो ऐसी स्थिति में नागरिक भी स्वतंत्र है अपने विचारों को मतों के माध्यम से सामने रखने के लिए। दूसरा, यदि सार्वभौमिक एडल्ट, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार होगा तभी सारी जनता को वास्तविक प्रतिनिधित्व मिलेगा। अन्यथा ऐसे वयस्क जो बहुत से अन्य कारणों पे, बहुत से अन्य आधारों के आधार पर वंचित कर दिए गए हैं मताधिकार से, अन्य आधार का अर्थ शिक्षा, आर्थिक संपन्नता, आदि आदि, जाति, धर्म, लिंग, इसके आधार पर यदि जो लोग वंचित किए गए हों यदि तो क्या ऐसी स्थिति में ये वयस्क मताधिकार सार्वभौमिक कहलाएगा? ये वयस्क मताधिकार इस ढंग का क्या वास्तव में सबका प्रतिनिधित्व करेगा? नहीं। तो संपूर्ण जनता का वास्तविक प्रतिनिधित्व तभी होता है जब वयस्क मताधिकार सार्वभौमिक हो। समाज के जिस अंग को भी इस अधिकार से वंचित किया गया तो उस अंग का शासन में किसी तरह का प्रतिनिधित्व नहीं रहेगा। इसलिए शासन में संपूर्ण जनता को प्रतिनिधित्व देने के लिए सभी को लिंग, जाति, धर्म, शिक्षा, आर्थिक स्थिति, इन सबसे हटकर सभी को मत देने का अधिकार मिलना चाहिए। तीसरा, राजनीतिक शिक्षा का प्रसार। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का एक बहुत बड़ा गुण है, बहुत बड़ा इसका, इसके पक्ष में तर्क दिया जा सकता है कि इसके माध्यम से देश के नागरिक को राजनीतिक जीवन में जोड़ा जा सकता है, हर नागरिक को। उसे देश की राजनीतिक व्यवस्था का एक अटूट हिस्सा बनाया जा सकता है और जिसके परिणाम स्वरूप उन्हें राजनीतिक शिक्षा मिलती है। जितने ही राजनीतिक दृष्टि से नागरिक शिक्षित होगा, उतनी ही वह अच्छी सरकार के चयन में अपनी भूमिका निभाएगा। निर्वाचन जो है राजनीतिक चेतना उत्पन्न कराने का एक बहुत बढ़िया जरिया है, क्योंकि निर्वाचन के दौरान चुनाव की जो प्रक्रिया होती है उसमें उम्मीदवार अपने अपने विचारों से जनता को व्यक्तिगत रूप से अवगत कराते हैं और ऐसा कराते हुए वे एक तरीके से राजनीतिक जागरूकता, राजनीतिक चेतना जनता में फैलाते हैं, नागरिकता, नागरिकों में फैलाते हैं। तो इसलिए निर्वाचन जो है वो सर्वोत्तम साधन है चेतना जगाने का। निर्वाचन के समय दलों के प्रत्याशी चुनाव प्रचार के माध्यम से जनता के पास जाते हैं, जनता के समक्ष अपने कार्यक्रम प्रस्तुत करते हैं आदि आदि, जो हम सबने देखा है। इसका परिणाम क्या होता है? जनता को राजनीतिक शिक्षा मिलती है, उनमें सार्वजनिक विषयों के प्रति जागरूकता उत्पन्न होती है। चौथा चौथा गुण, स्वाभिमान की उत्पत्ति। स्वाभिमान से तात्पर्य है समाज का जो वर्ग है जो दबा हुआ है, जो नीचे गिना जाता है समाज में भारत के, जब इस समाज के लोगों के पास उम्मीदवार जो भावी एमएलए या भावी एमपी बनता है, बनने का सपना देख रहा है और संभवतः जो बहुत धनी है, वह उम्मीदवार जब इन समाज के निम्न तबकों के लोगों के द्वार पे पहुँचता है तो उससे इस तबके के लोगों का स्वाभिमान जागता है, स्वाभिमान की भावना उनमें बढ़ाता है, उनको महसूस कराता है कि ये जो उम्मीदवार भले ही एमएलए हो, एमपी हो, होने वाला हो, ये हमारे पास आया है, हमसे विनंती कर रहा है वोट की। ये भावना बहुत महत्वपूर्ण है भारतीय समाज में, खासकर निर्वाचन के समय धनवान व्यक्ति भी उसके पास वोट के लिए जाता है और जब ऐसा होता है तो वह तबका जो निर्धनता की ज़िंदगी जी रहा है, जो कंगाली की ज़िंदगी पर है, जो लोअर मिडिल क्लास के लोग हैं, उनमें एक तरीके से स्वाभिमान जागता है। पांचवा गुण इस सिस्टम का है कि यह सिस्टम राष्ट्रीय एकता और राष्ट्रीय शक्ति में वृद्धि करता है। सभी लोग, सभी एडल्ट, सभी वयस्क एक प्लेटफॉर्म पर हों तो एकता की भावना पनपती है, क्योंकि सभी जनता अपने आप को राष्ट्र का अभिन्न अंग मानते हुए, उसके प्रति पूर्ण निष्ठा रखते हुए मतदान करती है और यह मानती है कि जो भी ऊपर राजनीतिक सत्ता में आएगा वह मेरे कारण आया है, उसके सत्ता में आने के पीछे मेरा भी कुछ योगदान है। मतों के आधार पर मेरे मत की बहुत इतनी तो अहमियत है। और ये जब भावना आती है तो एक, एक सूत्र में पूरे समाज को ये भावना पिरोती है और ऐसा करते हुए एकता में वृद्धि हो करती है। छठवां गुण, नागरिक अधिकारों की रक्षा। नागरिकों की या उनके अधिकारों की रक्षा तभी संभव है जब उन्हें राजनीतिक अधिकार मिले। और राजनीतिक अर्थ, अधिकार का अर्थ है मत का अधिकार, उसमें एक बहुत महत्वपूर्ण अधिकार है। चुनाव में खड़े होने का अधिकार उतना ही महत्वपूर्ण है, प्रत्याशी बनने का अधिकार उतना ही महत्वपूर्ण है जितना मत देने का अधिकार। तो इसलिए स्वरक्षा के लिए जरूरी है कि इसे मत का देने का अधिकार मिले और इसीलिए सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का प्रावधान, और इसीलिए ये उसका गुण है, सगुण है।
सातवां सगुण अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा की इसमें प्रबल संभावना रहती है। जब सार्वभौमिक मताधिकार का प्रावधान है तो अल्पसंख्यकों को विधान मंडलों में अपने प्रतिनिधि भेजने का जो अवसर मिलता है, उसके आधार पे वे अपने हितों की रक्षा कर सकता है। आठवां, अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा के बाद सार्वजनिक हितों की रक्षा। व्यवस्थापिका का हर सदस्य, यानी विधायिका का हर सदस्य, अपने अपने निर्वाचन क्षेत्र के सार्वजनिक हितों की रक्षा के लिए हमेशा प्रयत्नशील रहेगा, सक्रिय रहेगा, क्योंकि उसे अगले चुनाव के लिए सुनिश्चित करना है कि वो वहाँ की जनता जनार्दन को अपने क्षेत्र के उनको खुश रखे। वो आखिर वे लोग उसका वोट बैंक हैं। और खुश रखने में एक अहम मुद्दा है सुरक्षा, रक्षा, हितों की रक्षा। तो सार्वजनिक हितों की रक्षा का काम सार्वभौमिक मताधिकार में बहुत संभव है। इस प्रकार सार्वजनिक हितों की रक्षा के लिए जरूरी है कि सार्वजनिक मताधिकार का प्रावधान किया जाए। नौवां गुण इसका है राजनीति समानता का पोषक। समानता की भावना पनपती है जब सार्वभौमिक मताधिकार हो, अन्यथा असमानता रहेगी। संविधान की दृष्टि में सब समान हैं, चाहे वे किसी भी धर्म, जाति, लिंग आदि आदि के हों, सब समान हैं। ये समानता की भावना टूट जाएगी यदि वयस्क मताधिकार के मामले में किसी तरह का वर्ग विभाजन हो, किसी तरह का अंतर हो। स्वतंत्रता तथा समानता जो है वे लोकतंत्र का आधार है। मत देने की स्वतंत्रता और सभी के जैसे मत देने का अधिकार, ये सार्वभौमिक मताधिकार का बहुत बड़ा गुण है। विभिन्न प्रकार की समानताओं में राजनीतिक समानता बहुत मुख्य है। वो इसलिए क्योंकि राजनीतिक समानता ही वास्तव में ये महसूस कराती है हर व्यक्ति को कि वह उस देश का उतना ही महत्वपूर्ण नागरिक है जितना कोई अन्य, चाहे वह कितना भी अमीर हो, कितने भी उच्च पद पर हो, मैं भी नागरिक के रूप में उसके समकक्ष हूँ, ये भावना उसमें लाता है। और इसको कार्य रूप में परिणत करने के लिए जरूरी है कि सभी वयस्कों को, सभी वयस्क नागरिकों को बिना किसी भेदभाव के मताधिकार मिले। इसीलिए सार्वभौमिक मताधिकार, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार।
अंतिम है निरंकुशता पर रोक। निरंकुशता मतलब क्या होता है? तानाशाही। निरंकुश शासन मतलब तानाशाही जैसा शासन। जिन राज्यों में सभी वयस्कों को मताधिकार दिया गया है, वहाँ का जो शासन है, वो जनता की उपेक्षा नहीं कर सकता, क्योंकि जनता के मत ने उनको सत्ता पर लाया है। दूसरे शब्दों में, वयस्क मताधिकार, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के बल पर सत्ता में आए हुए लोग कभी निरंकुश नहीं हो सकते। इस प्रकार वयस्क मताधिकार जो है, वो शासन की निरंकुशता पर रोक लगाता है। ये बहुत महत्वपूर्ण है। तानाशाही लोकतंत्र से कोसों दूर रहती है। हाँ, सार्वजनिक वयस्क मताधिकार के पक्ष में एक बिंदु और है, और वह है कि किसी तरह के विद्रोह या विरोध या क्रांति से की संभावना नहीं रहती। यदि सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार है तो क्रांति विद्रोह की संभावना नहीं। ऐसा क्यों? या क्षीण? ऐसा क्यों? कारण स्पष्ट है कि जब सभी व्यक्तियों को अन्य सभी कारकों को छोड़कर समान रूप से मत का अधिकार दिया गया है, समान रूप से मत का अधिकार दिया गया है, तो उसमें ये भावना कतई नहीं रहती कि वह समाज सरकार के विरोध में अपने को खड़ा करे। उसकी जो भावनाएँ हैं वह मत के जरिए से व्यक्त कर सकता है। यदि वह सरकार से नाखुश है तो सरकार बदलने के लिए मताधिकार का उपयोग कर सकता है, आदि आदि। दूसरे शब्दों में, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार एक ऐसा जरिया है जिससे क्रांति या विद्रोह जैसी अनहोनियों को रोका जा सकता है। ये इसका एक अन्य गुण है। वैसे तो उसके सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के कुछ और भी गुण हैं, लेकिन हमारी आपकी समझ के लिए इतने पर्याप्त हैं। और अब हम थोड़ा जाते हैं इसके दुर्गुण क्या हैं, या सार्व वयस्क वयस्क मताधिकार के विपक्ष में लोग क्या तर्क देते हैं, क्या इसके दोष हैं, थोड़ा उन पे भी ध्यान दें।
सर हेनरी मैन और लॉर्ड मैकॉल, ऐसे विद्वानों ने इस मताधिकार की बड़ी कटु आलोचना की है, जिसे सार्वभौमिक मताधिकार कहते हैं। लॉर्ड मैकॉल तो एक कदम आगे, उन्होंने कहा है कि ये तो व्यापक बर्बादी है। It is a vast spoliation. Hindi में उसका अनुवाद हुआ व्यापक और बर्बादी। उनका कहना जो है उसके आधार पे उनके कुछ तर्क हैं। उन विचारकों के तर्कों पर एक नज़र डालें जिसके आधार पर वे वयस्क मताधिकार को एक बहुत बड़ा दोष मानते हैं। पहला है कि वयस्क मताधिकार इसलिए गलत है, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार इसलिए गलत है क्योंकि अधिकांश जनता जो होती है वो अशिक्षित होती है, वो मूर्ख होती है। ऐसी जनता के लिए जानना कठिन होता है कि कौन सा उम्मीदवार उचित प्रतिनिधित्व करेगा, कौन सा प्रतिनिधि योग्य है, कौन सा अयोग्य है। और इसलिए ऐसे अशिक्षित और मूर्खों को मताधिकार दे दिया जाए तो शासन जो है वो अयोग्य व्यक्तियों के हाथ में चला जाएगा और ऐसा होने की संभावना और बढ़ जाएगी। लवेश एक और विचारक हैं, उन्होंने ठीक ही कहा है कि अज्ञानियों को मताधिकार दो, आज ही उनमें अराजकता फैल जाएगी और कल अराजकता के बाद जो होता है, ये पूरे इतिहास में आप देखेंगे, जब अराजकता होती है तो उसके बाद हमेशा निरंकुश शासन आता है। निरंकुश और तानाशाही शासन, जो डेमोक्रेसी या लोकतंत्र का बिल्कुल ऑपोजिट है। तो ये शंका विपक्ष के विचारक रखते हैं कि तानाशाही का जन्म होगा और ऐसे लोगों को मताधिकार क्यों देना जो अशिक्षित हों, जो मूर्ख हों, क्योंकि अशिक्षित हैं, आदि आदि। दूसरा जो तर्क है वह है राजनीतिक समस्याओं को समझने में असमर्थता। इस तर्क का संबंध भी पहले तर्क से काफी कुछ जुड़ा हुआ है। अधिकतर लोग अशिक्षित होते हैं। यहाँ पर राजनीतिक शिक्षा की बात हो रही है, राजनीतिक दृष्टि से शिक्षित नहीं रहते और चूंकि वो राजनीतिक दृष्टि से जागरूक नहीं रहते, सचेत नहीं रहते, चैतन्य नहीं रहते, इसलिए राजनीतिक समस्याओं की पेचीदगियों को भी सही तरीके से नहीं समझ पाते। और ऐसे में क्या होता है कि यदि मताधिकार दिया गया हो उनको, तो ऐसे लोग अपने मत का गलत उपयोग कर बैठते हैं जाने अनजाने में।
आज के काल में शासन की समस्याएँ बड़ी जटिल हो गई हैं। शासन की समस्याएँ बड़ी जटिल हैं और साधारण मतदाता के परे है, समझ से परे है। हम और आपको भी सरकार की जो समस्याएँ हैं, उसकी गहराइयाँ, उसकी पेचीदगियों को समझने में बड़ी कठिनाई होती है। तो कल्पना करिए, वे लोग जो ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं, वे लोग जो निर्धन हैं और अशिक्षित हैं, वे लोग ऐसी राजनीति की कॉम्प्लेक्सिटी को, पेचीदगियों को कैसे समझेंगे? परिणाम क्या होता है कि निर्वाचन के समय अपने मत का ये सही उपयोग नहीं करते और इसलिए ये सुझाव है इस, इन विचारकों का कि मत का अधिकार केवल उन वयस्कों को मिले जो शासन की बारीकियों को समझने में समर्थ हों। अब किसे समर्थ माना जाए, किसे गैर समर्थ माना जाए, इस पर विवाद हो सकता है। इसके कुछ पैमाने बन सकते होंगे, लेकिन फिलहाल इन विचारकों का तर्क सार्वभौमिक मताधिकार के पक्ष में नहीं है और उसका एक आधार राजनीतिक समस्याओं की पेचीदगियों को ना समझने की इनकी जो शक्ति है, ना समझ पाने की जो क्षमता है, वो एक बहुत बड़ा बाधा है। तीसरा दोष इस सिस्टम का या तीसरा विचार, उनका कहना है विचारकों का कि मताधिकार केवल योग्य व्यक्तियों को ही देना उचित होगा। Stuart Mill, John Stuart Mill के अनुसार केवल योग्य व्यक्तियों को ही मताधिकार दिया जाना चाहिए। अर्थात वही बिंदु जो मैंने पहले कहा है, उन्हीं वयस्क नागरिकों को मताधिकार दिया जाए जो राजनीति की पेचीदगियों को समझते हों। अशिक्षित, अज्ञानी, ये लोग कैसे अपने मत का सही तरीके से उपयोग कर पाएँगे? जो अशिक्षित हैं उसमें बहुत से लोग अंधविश्वासी भी हैं। अंधविश्वासी लोगों से किस तरह के मतदान की आप अपेक्षा करते हैं? कैसे ये लोग समझेंगे कि इस दल की विचारधारा दूसरे दल की विचारधारा से बेहतर है? कैसे ये जानेंगे कि तीसरे दल की विचारधारा देश की एकता के लिए खतरा है? कैसे ये समझेंगे कि यह उम्मीदवार दूसरे उम्मीदवार से बीस है? आदि आदि। ये इनकी समझ के बाहर है, ऐसा इन विचारकों का कहना है। यहाँ पे भी स्टुअर्ट मिल फिर कहते हैं कि ये बात पूरी तरह अमान्य है कि कोई व्यक्ति जो अशिक्षित हो वो मताधिकार का प्रयोग करे, यानी पूरी तरह वयस्क मताधिकार के उपयोग को अमान्य ठहराते हैं जे एस मिल, जहाँ पर अशिक्षित लोगों को ये अधिकार दिए जाएं।
चौथा विचार, चौथा तर्क, वयस्क सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के विरोध में, वह है प्रगतिशील विचारों का विरोध। जनसाधारण में रूढ़िवादी लोग, परंपरावादी लोग, दकियानूसी विचारों वाले लोग, पुराने विचारों वाले लोग, इनकी संख्या हमेशा ज़्यादा रहती है। आपने देखा होगा, आपने महसूस किया होगा अपने डे टू डे लाइफ में। आप लोग जो इस वर्तमान युग के लोग हैं और इस जनरेशन के लोग हैं, ये अपने पूर्व के जनरेशन, अपने माँ बाप, अपने बड़े रिश्तेदारों की तुलना में अपनी समझ में अपने को ज़्यादा समझते हैं, ज़्यादा और हैं, ये एडवांस्ड हैं, आगे की ओर हैं। उनकी नज़र में उनके पूर्वज लोग सब रूढ़िवादी, परंपरावादी, दकियानूसी विचारों वाले हो जाते हैं। ऐसे लोग जो इस तरह के विचारों के हैं, स्वभावतः वो उदारवादी नहीं होते, लिबरल नहीं होते। वे लोग समाज सुधार के मामलों में दखल नहीं देना चाहते, बल्कि उल्टे समाज सुधार के किसी भी तरह के विचारों का विरोध करते हैं। सती प्रथा का विरोध करने वाले भारतीय तो थे ना, बहुत से भारतीय थे, लेकिन सता, सती प्रथा के पक्ष में शायद ज़्यादा भारतीय थे, तभी तो सती प्रथा वर्षों दर वर्षों चली, सैकड़ों वर्ष चली। दास प्रथा का विरोध करने वाले लोग थे, लेकिन दास प्रथा भी भारत में कई वर्षों तक चली। बाल विवाह, इसका विरोध करने वाले लोग कुछ थे, लेकिन बाल विवाह की प्रथा इतने समय से चल रही थी जिसमें कोई विरोध नहीं था या पर्याप्त विरोध नहीं था, आदि आदि बहुत सी बातें। ये क्यों होता है? क्योंकि पुराने विचारों के लोग समाज में उस समय ज़्यादा रहते हैं। यदि वयस्क मताधिकार को सामान्य रूप से प्रचलित किया जाए तो शासन में रूढ़िवादियों की संख्या भी बहुत हो जाएगी, क्योंकि सामान्यतः देखा गया है जनता में रूढ़िवादी जनता ज़्यादा रहती है। तो सामान्य परिस्थिति में यदि इनको भी मताधिकार दिया जाए तो ऐसे रूढ़िवादियों की, परंपरावादियों की जो पीछे की ओर ज़्यादा देखते हैं, उनकी संख्या ज़्यादा हो जाएगी। परिणाम देश के विकास में, देश के प्रगतिशील मार्ग में बाधाएं आएंगी। परिणाम यह होगा कि आधुनिक विचारों का विरोध होगा, और इसी को लेकर सर हेनरी मैन ने कहा है कि वयस्क मताधिकार संपूर्ण प्रगति का अंत कर देगा। यानी आप यदि सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का अधिकार देते हैं अपने देश में तो मान लीजिए कि आप प्रगति के रास्ते से हट गए हैं, आपकी प्रगति समाप्त प्राय है। पांचवा तर्क, दोष बताते हुए विचारवादी विचारक देते हैं, वह है भ्रष्टाचार को बढ़ावा। बहुत महत्वपूर्ण बिंदु। भारत में तो भ्रष्टाचार बहुत गहरी पैठ गया है और उसके पीछे एक कारण संभवतः यह सार्वभौमिक मताधिकार का भी है। सार्वभौमिक मताधिकार भारत जैसे देश में जहाँ निर्धनता बहुत विशाल स्तर पर है, उसमें क्या हो रहा है कि धनवान लोग पैसा देकर निर्धन लोगों से एक तरीके से मत खरीद लेते हैं। ऐसा, ऐसे कई उदाहरण आए हैं। मत खरीदने का तात्पर्य क्या है कि उनसे वचन ले लेते हैं कुछ पैसा देकर कि आप मुझे ही मत दोगे, भले ही मैं उनकी दृष्टि में सक्षम हूँ या ना हूँ, उचित उम्मीदवार हूँ या ना हूँ, उचित प्रतिनिधित्व करूँगा या नहीं कर पाऊँगा, ये बात दूसरी। केवल मुझे पैसा मिला, उस पैसे की एवज में मैं आपको मत दूँगा। ये जो भ्रष्टाचार की जड़ राजनीति के अंदर है, वह बहुत खतरनाक है। मतों के पैसे के बल पर प्रत्याशियों द्वारा मतों को खरीदा जा सकता है और इस प्रकार निर्धनों के मत का कोई महत्व नहीं रह जाता, रिश्वत और भ्रष्टाचार बढ़ता है। उनके मतों का महत्व इसलिए नहीं क्योंकि वे सही व्यक्ति को मत दिए, बल्कि इसलिए उनके वोटों का महत्व नहीं है क्योंकि वे पैसों के आधार पर उन्होंने, भ्रष्ट प्रैक्टिस के आधार पर उन्होंने मतदान किया। ऐसी स्थिति में देश की राजनीतिक व्यवस्था को भी बहुत बड़ा खतरा हो जाएगा। भ्रष्टाचार को बढ़ावा देना ये अगला दोष है। उसके बाद अगला दोष है धनवानों के हितों की हानि।